दोस्तों सुवागत है आपका अज की हमारी इस वीडियो में दोस्तों हमने क्म्यूंटी सेक्षण में एक पोस्ट की थी जिसमें हमें औरका यान याने की ट्विन एंजन डेक्ट बेस्ट एक्राफट के उपर वीडियो बनाने के लिए कहा गया था तो आज की इस वीडियो में हम औरका फाइटर जैट को डिटेल में जानेंगे औरका और ट्विन इंजन डेक बेस्ट फाइटर एक क्राफ्ट एक ही एक क्राफ्ट के दो वेरियंट है औरका Air Force का variant है और वहें Twin Engine Deck Based Fighters Acraft Navy के लिए बनाया जाने वाला एक variant है इन दोनों में फर्क यह होगा कि औरका Twin Engine Deck Based Fighter Acraft के मॉकाबले में हलका होगा और वहें Twin Engine Deck Based Fighter Acraft एक Foldable Wing Acraft होने के कारण एक Heavy Acraft होगा और इसके साथ ही ये एक carrier पर इस्तेमाल करने के लिए इसमें एक reinforced landing gear का इस्तिमाल किया जाएगा जिससे इसका वजन काफी बढ़ जाएगा और का twin engine deck based fighter aircraft के मुकाबले में डे टन हलका होगा twin engine deck based fighter aircraft की development को navy sport कर रही है और इसको funding मिल चुकी है इसे तक्रीबन 13,000 क्रोड की funding sanction कर दी गई है इस fighter jet की पहली flight 2026 तक plan की गई है इसके पहले prototype की roll out को हम 2024-25 तक expect कर सकते हैं ये fighter jet navy के mig 29 के fighter jets को replace करेगा ये fighter jet 2029-30 तक production में अंटर हो जाएगा ये fighter jet राफेल fighter jet की class वाला एक fighter jet होने वाला है और reports हैं कि ये राफेल fighter jet से ज़्यादा बहतर होगा और इसके साथ ही ये F-18 fighter A craft और राफेल M-A craft के मकाबले में सस्ता होगा Air Force ने अभी इस fighter jet की development को support नहीं किया है लेकि Ministry of Defense ने कहा है कि Indian Air Force भी इस project में शामिल हो Indian Air Force पहले ही बहुत सरे fighter jet प्रोग्राम को support कर रहा है इसलिए वो एक नए program को support नहीं करना चाहते है Indian Air Force अभी तेजस माक 1 A program और तेजस माक 2 program और एम से fighter jet program को support कर रहे है और अभी चल रहे cash crunch के कारण उनके पास इतने funds available नहीं है कि वो एक अलग से और का fighter jet को भी support करें लेकिन अगर हमारी स्थिति इंप्रूव होती है तो शायद Indian Air Force भी इस fighter jet program को join कर ले अगर ये Air Force में शामिल होता है तो ये राफेल fighter jet की class वाला fighter jet होगा और ऐसी report है कि ये SU-30M के A craft को भी replace करेगा Twin engine deck based fighter A craft एक 24.5 ton का fighter jet होगा और Air Force के लिए बनाया जाने वाला और का fighter jet एक 30 ton की category वाला A craft होगा इस fighter jet में 13 hard point होने वाले हैं बाकी इसके specification के बारे में अभी कोई clarity नहीं है इसके design के बारे में अगर हम बात करें तो ऐसा बताया जा रहा है कि एक twin engine A craft होगा जो कि carrier operations के लिए ideal configuration है एक दूसरा engine लगान दिने से इसका वजन काफी बढ़ जाएगा और उसके साथ ही इसके पूरे air frame के internal structure को re-work करना पड़ेगा उसके साथ ही इसके control surfaces को भी redesign करने की जूरत होगी पराने control loss इस एक craft में काम नहीं करेंगे इसलिए इसमें नए control loss की जूरत होगी यही कारण है कि अगर ये तेजस Mark 2 A craft का एक twin engine variant भी हुआ तो फिर भी इसके design के उपर काफी work करने की जूरत होगी इसमें तेजस Mark 2 A craft में इस्तिमाल किया जाने वाले काफी design features होगे इसमें कनार्स का इस्तिमाल किया जाएगा जिससे इसके design में stability आएगी और इसके साथ ही कनार्स के साथ इसका take off distance भी काफी कम हो जाएगा और ये कनार्स air brakes के तोर पर भी काम कर पाएंगे इसके साथ ही इसमें DSI intakes का इस्तिमाल किया जाएगा जिजात तोर पर 5th generation fighter A craft में देखी जाती है DSI inlet का मतलब होता है diverter less supersonic inlet इन्हीं inlets का इस्तिमाल F-35 A craft और J-20 fighter jet में भी किया गया है और इसी फीचर का इस्तिमाल हमारे AIMCF fighter jet में भी किया जाएगा इसके साथ ही सेक क्राफ्ट में conformal fuel tanks का भी इस्तिमाल किया जाएगा external drop tanks के मकाबले में अगर हम conformal fuel tanks को देखें तो conformal fuel tanks को ज़रूरत के बाद drop नहीं किया जा सकता है ये air frame के साथ जुड़े होते हैं और वहीं जो external drop tanks होते हैं उनको इस्तिमाल करने के बाद discard कर दिया जाता है और उनने drop कर दिया जाता है लेकिन इन conformal fuel tanks के साथ A craft के radar क्रॉस section में भी कमी आती है और इसके साथ ही A craft के additional hard points भी फ्री हो जाते है जिसमें अगर external drop tanks का इस्तिमाल के जाता तो वो occupy हो जाते और हम A craft के इस्तिमाल से ज़्यादा weapons को करी नहीं कर पाते इसे A craft के additional hard points फ्री हो जाएंगे और एक craft ज़्यादा weapons करी कर पाएगा और का fighter jet में 4 hard points हर wing के नीचे होंगे और 4 hard points fusilas के नीचे होंगे और एक hard point को targeting pod के लिए reserve किया जाएगा और इसके साथ ही इसमें dual balance का इस्तिमाल भी किया जा सकता है जिससे इस fighter jet की weapon load capacity 9 tons तक पहुँच जाएगी इसके engine के बारे में अगर हम बात करें तो इसके बारे में ऐसी report थी कि इसमें general electric का F414 engine यूज़ किया जाएगा अगर इसमें GEF414 engine यूज़ किया जाता है तो इसमें लगे दोनों engines का combined wet thrust 196 KN का हो जाएगा इसके डार के बारे में अगर हम बात करें तो ये एक उत्तम AESR डार का इस्तिमाल करेगा जिसका size A craft की nose cone के उपर depend होगा अगर बड़ा nose cone हुआ तो जदा powerful और जदा TR modules वाला डार इसमें लगाया जा सकता है और और का एक बड़ा aircraft होने वाला है तो इसमें जदा TR modules वाला उत्तम AESR डार लगाया जा सकेगा 130M के एक craft के लिए हम एक बड़े उत्तम AESR डार के उपर काम कर रहे हैं जो कि इसमें यूज किया जा सकता है ये fighter jet तेजस Mark 2 के साथ 80% components को share करेगा और इसके साथ EMCA fighter jet के लिए develop की जाने वाली technologies को भी इस एक craft में यूज किया जा सकेगा इस एक craft में DR डियो दोरा बनाएंगे avionics का इसमाल किया जाएगा इसमें मायावी electronic warfare suite का इस्तिमाल किया जा सकेगा और इसके साथ ही दूसरे avionics का भी इस्तिमाल किया जाएगा इसमें एक infrared search and track system भी होगा जिसका इस्तिमाल तेजस Mark 2 एक craft में भी किया जाएगा इसके साथ ही इसमें improved data fusion capability होगी और इसके साथ ही ये अपने friendly एक craft के साथ बेहतर data link maintain कर पाएगा और इसकी situational awareness भी काफी increase हो जाएगी और क्योंकि ये एक craft दोज़ेश 20 के बाद service mentor होगा तो तब तक हमारी अस्तिमाक 2 मिसाईल और अस्तिमाक 3 मिसाईल भी इसे craft के साथ इस्तिमाल की जा सकेगी और हमारी भ्रमोस मिसाईल को भी इसके साथ carry किया जा सकेगा क्योंकि ये काफी heavy aircraft है और ज़्यदा पेलोड carry कर सकता है तो इसमें ज़्यदा heavy भ्रमोस मिसाईल को भी carry कर पाएगा जो की antiship roll के लिए ideal missile है ये aircraft हमारी navy के लिए राफेल M aircraft और F-18 aircraft के मकाबले में एक बहतर और एक सस्ता alternative है लेकिन जूरी बात ये है कि ये aircraft कितनी जल्दी develop किया जा सकता है क्योंकि जब तक ये aircraft develop किया जाएगा तो तब तक हमारी navy को एक नए aircraft की जूरुरत होगी तो ऐसा हो सकता है कि राफेल M aircraft ही हमारी navy की requirement को पूरा करे और वहीं बात अगर हम air force की requirement की करें तो एक बार अगर ये aircraft develop हो जाता है तो शायद air force भी इस aircraft को induct करना चाहे तो दोस्तो आज किस वीडियो में अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जुरू लाइक और शेयर करें थैंक्स पर वाचिंग डिस वीडियो जै हिंद जै भारत प्रूब तो आपको जब किस वीडियो में अभाओ ये जब किस वीडियो जब कुड़ा है